आप सभी तर्शकों को आज दिपावली की हार्दिक सुपकामनाई मालक्समिक आशिर्वाद आप सभी पर सदेव बना रहे आज 12 नवमर को दिवाली पर इनराज में मुसलाधार बारिस सातराज दूसरी तरह पंगाल की खाड़े में मौसमि सिस्टम की आहट जल्दी ही एक साइकलोन बनने की संभावना यह मौसमि सिस्टम 18 नवमर को ओडिसा की तिटो सी टिकरा सकता है इसकी परभाव से 30 राजियों में 18 से 20 इतमर की दोरान मदिम से भारी बारिस की संभावना है उत्रबार्ट में जमोकस्मी, लेलदा, गिलगीत, बालिस्तान, मुझप्राबाद, हिमाचल परदेश, उत्राखन के उचाई वाले चोटी वाले इलाकों में भारी बरभ बारी देखने को मिल सकती है दिवाली पर कई राज्यों में भारी बारिस का साया भी देखा जा रहा है तमिलनाडू, केरल, तेलंगाना, आंदर परदेश, ओडिसा में तेज बारिस के आसार भी जताए गए हैं इसके लिए ओरेंज और येलो अलिट भी जर किया है जबकि राजदाने दिल्ली सहीत, उतर परदेश, पंजाब, हर्याना, राजिस्तान के लाको में मोसम साफ रहेगा तिहार जहारखन पस्ने बंगाल, चतिस गण, मदिपरदेश में आसमान में बादल चाहे रहेंगी कोहरे में बडोतरी होगी, हलंकी दिन के ताफमान में बडोतरी होगी, जिससे की गर्मी का अनुबव होगा बंगाल के खाड़े में कमदबाव का अक्षेतर सैक्री है, खाड़े में तेज, पुर्वी, उत्तर पुर्वी, हमाई, दक्षणी प्रायदीपी भारत की तरफ आगे बढ़ रही है अगले साथ दिनों तक अन्मान निकुबार दीपसमुआ सहीद दक्षणी पूर्वी और दक्षणी पस्त में बंगाल की खाड़ी पैर एक कमदबाव का सैक्री एक चेतर बनेगा, जिसके कारण पद्र नवमर से कई इक चेतरों में मोसम में बदलाव देखने को मिल सकता है पुरोतर भारत में मेगाले मनीपूर नागलेंड मिजोरम में हलकी बारिस देखने को मिल सकती हैं दिली और NCR का वायू गुनोता सुचकांक मद्यम सीख राब स्रेणी में रहेगा मोसम से तुड़ी है जानकारी सही और सठीक लगे तो वीडियो को लाइक चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें